हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस सूर्य भगवान का प्रकाश मेरे चेहरे पे पड़ रहा है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज हो रही है मंदिर की सफाई। तो यहाँ देख सकते हैं पूरा पूजा का सामान है जो कि मैंने ऊपर छत पे धूप में रख दिया है। और आज मैंने पूजा की सफाई की तो बादल भी हो रहे थे, पर चलो बाद में बारह बजे के बाद काफ़ी अच्छी धूप आ गई थी। तो मैंने यहाँ पे जो भी पूजा का सामान था, जैसे किताबें रहती हैं उनमें भी कभी कभार जैसे फंगस लग जाता है तो वो भी मैंने सारी डाल दी हैं। और जो भी पूजा का सामान है जैसे गूगल वगैरह, तो उनमें भी अच्छी धूप लग जाएगी। और ये ना कल के कपड़े रखे हुए थे तो मैंने कहा चलो इनको फैला देती हूँ। रात में मैं कभी भी कपड़े अपने बाहर नहीं डालती हूँ, वैसे किसी को भी नहीं डालना चाहिए कभी भी कपड़े रात में बाहर। तो बस मैंने बाल्टी में ही भर के सीढ़ियों के पास रखे रहे थे, तो अभी मैं इनको फैला देती हूँ और बस फिर चलते हैं नीचे। और तो गाइस मेरी ना पूजा हो चुकी है, जैसे कार्तिक में अभी नहा रही हूँ तो गीता का भी पाठ करती हूँ वहीं तुलसी जी के तुलसी जी के पास में बैठ के। तो जो अगला ब्लॉग आएगा ना तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी और जो भी आपके क्वेश्चन हैं वो अपने ब्लॉग में मैं आप लोगों को जवाब देने की कोशिश करूँगी। तो चलो चलती हूँ नीचे, आप लोगों को कपड़े दिखा देती हूँ। दो से तीन बाल्टी कपड़े कल धुले थे और जिनको मैं फैला नहीं पाई थी तो पड़ोस की छत पे भी मैंने फैला दिए हैं। और पास में ना बच्चा रो रहा है तो उसकी आवाज़ आपको आएगी, तो मैं क्या करूँ, मैं बहुत परेशान हो गई। वॉइस रिकॉर्ड के लिए मैं ऊपर नीचे करती रहती हूँ कि ऐसी जगह बैठूँ, पर घर में कारपेंटर का भी काम चल रहा है तो उसकी भी आवाज़ आ जाती है कभी कभार, तो उसके लिए मैं सॉरी बोलती हूँ।
गाइस अब मैं आ गई हूँ मंदिर में। बस मैंने एक कप चाय ली है, भगवान जी वगैरह तुलसी मैया की सारी पूजा कर ली थी और और कोई भी पूजा नहीं करी, गीता का पाठ वगैरह सब कुछ वहाँ कर लिया। तो शुरू इनको मैंने नहीं नहलाया है। क्यों नहीं नहलाया? क्योंकि अभी वापस से इनको खूब अच्छे से सफाई करूँगी, दही से नहलाऊँगी और पूरा मंदिर मुझे क्लीन करना है। आप लोग देख सकते हैं पूरा मंदिर बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है, तो फटाफट से पूरा सामान निकालती हूँ, फिर साबुन से और सर्फ से खूब घिसूँगी, क्योंकि देख सकते हैं आपको मैं दिखाऊँ, ये देखो ये सब कितना जाला जाला और काला हो रहा है जो हम धूप बत्ती वगैरह जलाते हैं ना। तो चलो मैं फटाफट से करती हूँ, फिर नहीं तो लेट हो जाएगा।
तो गाइस सबसे पहले मंदिर खाली कर लेते हैं। यहाँ पे जो भी सारे फ़ोटो वगैरह हैं सब ले चलते हैं आगे बालकनी में, क्योंकि बालकनी को मैंने मॉर्निंग में ही धुल लिया था, बिल्कुल साफ़ है। तो वहाँ पे सारे पूजा के फ़ोटो हैं और ये जितनी भी हैं सीनरी वगैरह ये सारी ले चलेंगे। और जो मूर्तियाँ वगैरह हैं इनको आज मैं दही या छाछ से अच्छे से खूब घिसूँगी, क्योंकि इसीलिए मैंने इनको नहलाया नहीं है।
क्योंकि पीताम्बरी का मैं यूज़ करती नहीं हूँ। पीताम्बरी का यूज़ मैं सिर्फ बर्तन धोने के लिए करती हूँ, मूर्तियों पे मैं पीताम्बरी नहीं लगाती हूँ, पता नहीं क्यों मेरा दिल नहीं करता, तो मैं उनको सिर्फ दही और खट्टे जो छाछ होता है ना उससे करती हूँ।
तो गाइस मैंने ये पूजा के कपड़े निकाले हैं जो कि आसन वगैरह, तो मैं ले जा रही हूँ इनको ऊपर। ये सर्फ ले लिया है और ऊपर धुलने के लिए। लला ले आओ। मम्मी जी ये धो दोगी क्या? जब तक मैं आऊँगी तब तक सूख, पूजा मंदिर धोऊंगी तब तक ये सूख जाए। हाँ ला रही हूँ, ये धो देना है, सारे कपड़े हैं, आसन है।
तो गाइस जो पूजा के कपड़े थे ना सारे, वो मैं मम्मी जी को देकर आ गई हूँ ऊपर, क्योंकि वो कुछ ना कुछ धो रही थी, मुझे लगा कि ये कपड़े भी धो देंगी तो वो ऊपर धो के डाल देंगी। जब तक मैं यहाँ मंदिर वगैरह साफ़ करूँगी ना तब तक वो कपड़े भी सूख जाएंगे मेरे, तो फिर फटाफट से फ़ोटोओं को भी लगा दूँगी। पर मंदिर साफ़ करने में मुझे कम से कम पाँच से छः घंटे लगे, बहुत टाइम लगा। मतलब गाइस हमेशा मुझे इतना ही टाइम लगता है मंदिर साफ़ करने में, जितनी मेहनत पूरा घर साफ़ करने में नहीं लगती इतनी मेहनत मेरी मंदिर में लग जाती है। क्योंकि ये जो पत्थर देख रहे हैं ना, साल में देखो एक ही बार हो पाता है इतने अच्छे से क्लीन, और एक बार होता है होली के टाइम पे। ऐसे ही डीप क्लीन करती हूँ पूरा अंदर से मंदिर ना, ये पत्थर काला हो गया है। और मैं आपको बताऊं, आपको पत्थर जो जैसा होता है ना वैसा क्लियर इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि मंदिर बन गया था और इसकी ना घिसाई नहीं हो पाई थी, तो इसकी वजह से ऐसा है। पर अभी आप बिफोर आफ्टर तुरंत फ़र्क देखोगे ना तो आप लोग खुद कहोगे कि हाँ गौरी ने तो आज वाकई चमका दिया मंदिर। मैंने बड़े गर्म पानी करके लेके आई हूँ, पर मैं बड़ा धीरे धीरे करके डाल रही हूँ क्योंकि ना मकड़ी है, तो मैं सोच रही हूँ मकड़ी एक भी मरे ना चली जाए यहाँ से, क्योंकि वो भी एक पाप ही लगता है अगर गर्म पानी पड़ जाए उनके ऊपर। तो मैंने यहाँ पे सर्फ लिया है और मीठा सोडा लिया है, देख सकते हैं आप लोग कितनी ज़्यादा कालिक निकल रही है। ऊपर का तो मैंने साफ़ कर दिया है, तो ऊपर का बिल्कुल पत्थर खूब घिस घिस के साफ़ कर दिया तो चमक रहा है इस वक्त, और नीचे का अब मुझे साफ़ करना है तो बस। और एक तरफ मैं पानी को भी रोकती जा रही थी, हम जो मॉप वाला पोछा है उससे बराबर से मैं उसको पानी को रोक रही थी, वरना नीचे चला जाता पानी। और देख सकते हैं अब पूजा मंदिर कितना ज़्यादा क्लीन हो गया है, चमक गया है बिल्कुल एक तरीके से। पर मेरी ना हालत ख़राब हो गई थी धोते धोते। और बस अब चलते हैं बालकनी में, इधर यहाँ सूखता रहेगा, पंखा मैंने ऑन कर दिया है, तब तक मैं यहाँ के जो भगवान जी हैं इनको चमका लेती हूँ। तो यहाँ मैंने दही लिया है, दही मैंने अनिक से मंगा लिया था, तो खट्टा दही है। तो इसमें जितनी भी ये पीतल की मूर्तियाँ हैं, ठाकुर जी हैं, लक्ष्मी जी हैं और लक्ष्मी जी विष्णु भगवान हैं, सारी जो भी मूर्तियाँ सारों को मैं दही लगा के खूब अच्छे से रख दूँगी। और जो फ़ोटो वगैरह हैं इनको ऐसे ही कपड़े से पोंछूँगी।
तो गाइस मैं ना थोड़ी देर के लिए बैठ गई हूँ, बहुत ज़्यादा थक गई अभी। और इतनी ज़्यादा मुझे थकान पता है अपने रूम को, बेड को, अलमारी को क्लीन करने में नहीं लगी जितना मंदिर में लगी है। ओह सॉरी, मोबाइल गिर रहा था। बहुत मेहनत लगी है, पूरा इतना काला काला निकला है कि मैं आपको क्या बताऊँ। पूरा मंदिर आ, साल में एक बार ही धुलती हूँ खूब अच्छे से, तो मेहनत तो लगती है। और ऊपर कपड़े डाल के आई हूँ भगवान जी के सारे, तो चलो अब लेके आती हूँ। और मैंने पाँच मिनट का रेस्ट लिया और बाहर भी मैंने सारे डिब्बे वगैरह धुल दिए हैं। चलो मंदिर दिखाती हूँ मैं।
तो आप देख सकते हैं इधर की सफाई वगैरह ये सब बाद में करूँगी। इधर मैंने डब्बे वगैरह धो के रखे हैं। और चलो, और मेरी सामान थोड़ा बहुत इधर रखा है। ये धूप बत्ती लाई थी घर से और ये निकाला है बाहर सामान जो कि जाएगा ठंडा कराने के लिए। मेरी आवाज़ भी धीरे निकल रही है। और देख सकते हैं सारे जो हैं बर्तन, तो इनको धुल लिया है। और ये सारी चीज़ें फ़ोटो सारे खूब अच्छे से क्लीन कर लिए, आधे मैंने लगा भी दिए। और यहाँ के लिए मैं अब कपड़ा नहीं बिछाऊँगी, ग्रीन घास लेके आऊँगी जो आती नहीं है, हरी हरी घास जो आर्टिफिशियल, वो लेकर आऊँगी, तो वो ना बड़ी सुंदर लगती है। तो जब हस्बैंड आएंगे तो उनके साथ जाकर लेके आऊँगी, अभी तो नहीं ला रही हूँ। और यहाँ भी सारा कुछ क्लीन हो गया, तो चलो अब चलते हैं ऊपर। कपड़े पूजा का सामान ये रखा सब।
तो गाइस पूजा में लाल कपड़ा बिछा देती हूँ। मैं पूजा में ना दो कपड़े बिछा रही हूँ, एक तो ये सिंपल है सूती लाल कपड़ा और एक है मखमल का जो लेके आई थी मैं, तो वो बिछाऊंगी, दो बिछाऊंगी मैं। चलो फटाफट से सारे फ़ोटो लगा देती हूँ मैं यहाँ पर। तो आप लोगों को अभी दिखाऊंगी पूरी पूजा, इतनी सुंदर लग रही थी ना। और यहाँ ना मैं भगवान जी को वापस से एक बार और नहला रही हूँ, बाहर से पानी जल भर के लेके आई। टाइम अभी साढ़े ग्यारह हो रहे थे, इसीलिए मैंने सुबह से कुछ खाया नहीं था, एक कप चाय पी हुई हूँ बस। इनको नहला के दीपक लगा के फिर मैं जाऊँगी, क्योंकि अनिक भी, अनिक को भी भूख लग रही है, तो वो बार बार आ रहा मम्मा मुझे कुछ खाना है, क्योंकि बच्चों को तो मैंने दूध बिस्किट वगैरह दे दिया था। तो यहाँ मैंने दीपक और बस यहाँ पे लगा दिया है धूप वगैरह, और भोग अभी रख दूँगी। और इससे ज़्यादा मैं नहीं कर पाई थी, चली गई थी नीचे।
हालत देख सकते हैं कैसी हो गई। अभी मैं फ़िलहाल जा रही हूँ नीचे, अनिक को कुछ दूंगी खाने के लिए क्योंकि उसको बहुत तेज़ भूख लगी है। तो पहले कुछ बना लेती हूँ जाके, उसके बाद पूजा का काम करूँगी। अब मैंने दीपक वगैरह लगा दिया तो अब मैं भी कुछ खा लूँगी। बारह बज चुके, साढ़े बारह हो रहे हैं, तो अब मैं भी कुछ खा लूँगी। मैंने सुबह से एक गिलास दूध ले लिया था, तो बस चलो चलते हैं नीचे।
तो गाइस मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ फूल गोभी की सब्ज़ी। तो जब तक मैंने आटा लगाया तब तक मम्मी जी ने फटाफट से सब्ज़ी काट दी, क्योंकि लेट हो रहा था, बच्चों को भी भूख लगी थी। तो बस फटाफट से मैंने इसमें तेल डाल दिया है, राई जीरा, और बस सिंपल ही बना रही हूँ, कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। और मम्मी जी ने ना प्याज भी काट दिया था। तो फिर इसके बाद मैंने पूजा का कोई भी सामान नहीं छुआ था, फिर मैंने की भी नहीं। मॉर्निंग में अगले दिन ही सारा कुछ सेट करके फिर पूजा की थी मैंने। तो यहाँ पर प्याज भुंज गया है तो सिंपल इसमें गोभी डाल दूँगी, क्योंकि अभी ना ठंडी का मौसम आ रहा है तो <laughs> मटर गोभी यही सब्ज़ी ज़्यादा चलेगी। तो अभी तो मैं सिंपल मटर वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। और घर में इतना ज़्यादा काम फैला हुआ है कि मैं आपको क्या बताऊँ, <laughs> बहुत ही ज़्यादा सबके ही घरों में होगा इस वक्त, मेरे ही घर में क्या सभी सभी के घर में दीपावली की सफाई चल रही है। तो चलो फटाफट से सब्ज़ी भी बन गई है यहाँ पर, और रोटियाँ मैं सेक लेती हूँ क्योंकि सबको भूख लगी है।
तो गाइस मैं अगले दिन का ये वीडियो ले रही हूँ पूजा के बाद का। तो यहाँ मेरी पूजा हो चुकी है। बिफोर आफ्टर मुझे बताना कमेंट करके कि मंदिर आपको कैसा लग रहा है। ये देखो साफ़ करके रखा। और बस यहाँ पे मेरी <laughs> आज की पूजा समापन हो गई। बताना मुझे कमेंट में कि आप लोगों को मेरा मंदिर कैसा लगा साफ़ सुथरा। अभी तो थोड़ा सा बिखरा हुआ है। तो चलो कल के ब्लॉग मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।